देखिए, ऐसा है, प्रमोद कृष्णम जी की एक खासियत है कि वो कह देते हैं सही चीज़। उन्होंने कांग्रेस को असल में सही सलाह दी थी और ये कांग्रेस का दुर्भाग्य है, जो भी इनके यहाँ सही सलाह दे देता है उसके वो लोग नहीं मानते। दूसरी, उन्होंने एक बात पहले भी कही थी, आज भी कही है कि भारत माँ व उनके भारत माँ के टुकड़े टुकड़े करने वालों से, वंदे मातरम से चिढ़ करने वालों से, या भगवा से चिढ़ करने वालों से, या भारत माँ के खिलाफ बोलने वालों से, ये कहीं कल्चर नहीं रहा, कांग्रेस का नहीं रहा। और काफ़ी कार्यकर्ता ये भी कह रहे हैं कि ये बड़ा गलत हुआ, इसका मतलब कोई संत या कोई भी हिंदू हित की बात करने वाला कांग्रेस में बढ़ ही नहीं सकता। ये भी एक चीज़ आ रही है, बहुत स्पष्ट शब्दों में कह दिया है कि कांग्रेस उन नेताओं का कब्जा है जो भारत को तोड़ना चाहते हैं, जो हिंदुओं से नफरत करते हैं, और ये लोग महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी की विचारधारा से दूर ले जा रहे हैं पार्टी को। अब क्या है कि 2024 में जो पोजीशन है उसमें आप देखिएगा पारिवारिक कलह की वजह से ही इनकी जो यात्रा है वो पहले ही रुक जाएगी और 2024 के चुनाव में ये निश्चित तौर पे इनका जो रथ है वो बहुत धीमा पड़ जाएगा। जब पहिए ही निकल जाएंगे तो रथ क्या चलेगा।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। आपको बता दें कि कांग्रेस के नेता ने ही अब कांग्रेस की पोल खोल दी है। जी हां, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। नेता का नाम है acharya pramod krishnam, जिन्होंने कांग्रेस पर बड़ा बयान देते हुए ये कहा है कि कांग्रेस के कुछ नेताओं को हिंदू नाम से नफरत है, भगवा से नफरत है, वंदे मातरम से भी नफरत है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि congress party के कुछ नेता जो है उन्हें टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग पसंद है, वो वामपंथ के रास्ते पर सबको ले जाना चाहते हैं। और उन्होंने ये कहा है कि पार्टी के कुछ बड़े नेताओं को उनकी जो वेशभूषा है, जो तिलक है, उससे भी बहुत ज़्यादा चिढ़ है। तो ऐसे में इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है। जिस तरीके से आचार्य द्वारा ये बयान दिया गया है, acharya pramod krishnam जो है कांग्रेस को लेकर कह रहे हैं कि कांग्रेस को उनकी वेशभूषा से तकलीफ है, तिलक से तकलीफ है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, ऐसा है, प्रमोद कृष्णम जी की एक खासियत है कि वो कह देते हैं सही चीज़। उन्होंने कांग्रेस को असल में सही सलाह दी थी और ये कांग्रेस का दुर्भाग्य है कि कांग्रेस में जब से मतलब स्टार्टिंग से जब से इनका परिवार आया है, नेहरू जी जब आए उसी दिन से राजनीति शुरू हो गई। जो भी इनके यहाँ सही सलाह दे देता है उसके वो लोग नहीं मानते। इन्होंने सही सलाह दे दी कि प्रियंका गांधी जो हैं उनको आगे बढ़ाइए, चूँकि राहुल एक्चुअली में फेलियर हुए हैं और कमज़ोर साबित हुए हैं।
तो उन्होंने सलाह जो दी वो चीज़ इन लोगों को बुरी लगी और प्रियंका लॉबी को निपटाने में लग गए। देखिए, कांग्रेस में तीन लॉबियाँ इस समय, एक राहुल की लॉबी है, एक प्रियंका की लॉबी है और एक इनकी है मैडम की। तो उसके अलावा एक लॉबी अलग है जिसमें ज़्यादा वर्कर्स हैं। वो चाहते हैं कि हम इन लोगों की, बड़े नेताओं की हाँ में हाँ भी मिलाते रहें, नहीं तो बाहर हो जाएंगे, और इन लोगों को बाहर भी करिए अगर कांग्रेस बचानी है। राहुल जी उनको, उन्हीं लोगों ने सब ने मिल करके इनको निपटा दिया, चूँकि प्रियंका गांधी के सबसे खास ये थे। अच्छा, और देखिए इन्होंने दुख क्या जाहिर किया है। एक्चुअली में प्रमोद कृष्णम जी का ये कहना था कि पार्टी धर्मनिरपेक्ष बनी रहे, ऐसा नहीं कि किसी एक समुदाय विशेष का अगर सहयोग करेगी तो उससे दूसरा वोट कटता है। और उनका इशारा था कि अल्पसंख्यक में मुस्लिम का ज़्यादा सहयोग करने से, हर जगह तुष्टिकरण करने से क्या है, हिंदू वोटर नाराज़ हो रहा, जो कि भाजपा में चला जाता, इस कारण मोदी जीत रहे हैं। अगले ने मेन नब्ज पकड़ ली थी और उस चीज़ को बहुत ही अच्छे बड़े पॉजिटिव वे पे कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि देखिए ऐसा है कि टुकड़े टुकड़े गैंग के लिए कहा, तो ये प्रमोद कृष्णम ने पहले भी कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेताओं से जा कर के कहा था, खड़गे जी से कहा था, दिग्विजय सिंह से कहा था, और कांग्रेस के उस पर भी उन्होंने कहा था कि अपने जब भी उनकी कोई क-, वैसी मीटिंग होती थी, गुप्त मीटिंग, तो वो हमेशा कहते थे कि ये वोट भी लेना ज़रूरी है, चूँकि बहुत बड़ा परसेंटेज है, सत्तर परसेंटेज। तो उनकी बात को लगातार नज़रअंदाज किया गया। दूसरी, उन्होंने एक बात पहले भी कही थी, आज भी कही है कि भारत माँ व उनके भारत माँ के टुकड़े टुकड़े करने वालों से, वंदे मातरम से चिढ़ करने वालों से, या भगवा से चिढ़ करने वालों से, या भारत माँ के खिलाफ बोलने वालों से, ये कहीं कल्चर नहीं रहा, कांग्रेस का नहीं रहा। दूसरा, उन्होंने ये भी कहा कि महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी और जे एल नेहरू के बलिदान से ये बनी है। तो ये तमाम बातें ऐसी थी, जब वो कहते थे तो लोग ये सोच रहे थे कि ये बड़े नेता बन रहे हैं और इनकी बात लोग सुनने लगे। हकीकत में इनकी बात लोग सुनने भी लगे थे, उसमें अमल करें ना करें। तो ये हुआ कि इनको जल्दी से जल्दी निपटा दो। इन लोगों ने CWC की कमेटी से इनको बाहर कर दिया।
तो कहीं ना कहीं जिस कमेटी से इन्हें बाहर कर दिया गया CWC से, इसी की नाराजगी की वजह से कांग्रेस पर इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं?
नहीं नहीं, इन्होंने कांग्रेस पे कोई वैसा आरोप नहीं, इन्होंने कांग्रेस का वो बताया है कांग्रेस के सुधार के लिए। आपको बताना है, वहीं पे काफ़ी लोग ट्वीट भी कर रहे हैं और काफ़ी कार्यकर्ता ये भी कह रहे हैं कि ये बड़ा गलत हुआ, इसका मतलब कोई संत या कोई भी हिंदू हित की बात करने वाला कांग्रेस में बढ़ ही नहीं सकता है। ये भी एक चीज़ आ रही। तो कांग्रेस का जो कार्यकर्ता बहुत सा इस बात से रुष्ट है कि जनता के पास कैसे जाएंगे, कोई बगैर हिंदू हित की बात। दूसरी, इन्होंने जो बात रखी थी अपनी पार्टी के अंदर रखी थी, तो उनका कहना अगर पार्टी के अंदर भी ये बात नहीं सुनी गई हिंदू नेता की तो फिर इससे क्या होगा कि इससे उससे वोट काफ़ी नाराज़ होगा। तीसरा इन्होंने ये भी कहा है कि गांधी जी के रघुपति राघव राजा राम, राम धुन पे हमारा देश चलता है, हम कांग्रेस उनके सिद्धांतों पे चलती है, रघुपति राघव राजा राम, और अब उसी उन्हीं सिद्धांतों को हम तो तोड़ रहे हैं। तीसरा इन्होंने कहा है कि मल-, Mallikarjun Kharge भी इन बातों से नाराज़ हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे हज़ार और वंदे मातरम का विरोध भारत माँ के टुकड़े, इससे Mallikarjun Kharge भी नाराज़ हैं। इन्होंने आज कहा। दूसरा इन्होंने कहा कि ड्रेसिंग सेंस हम कभी भी नहीं छोड़ेंगे, हम अपना तिलक लगाते हैं, सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, हिंदुत्व उसका वो करते हैं, ये हम जन्म तक नहीं छोड़ें, जन्म से लेकर।
लेकिन ये तो ये भी कह रहे हैं कि कांग्रेस को हिंदू नाम से भी तकलीफ है। उनका ये भी कहना है कि इन्हें टुकड़े टुकड़े गैंग पसंद आते हैं, हिंदू नाम से तकलीफ है। कह रहे हैं कि इन्हें वंदे जिस तरीके से कहते हैं उनसे भी उन्हें तकलीफ है। तो साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि कांग्रेस जो है वो हिंदू विरोधी है, क्योंकि हिंदू नाम से तकलीफ की बात कह रहे हैं, तिलक से तकलीफ की बात कह रहे हैं।
देखिए, इन्होंने इस पे ये बहुत स्पष्ट शब्दों में कह दिया है कि कांग्रेस उन नेताओं का कब्जा है जो भारत को तोड़ना चाहते हैं, जो हिंदुओं से नफरत करते हैं, और ये लोग महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी की विचारधारा से दूर ले जा रहे हैं पार्टी को। कुछ कांग्रेस नेताओं द्वारा उनके पहनावे माथे के तिलक को भी आपत्ति जताने पर भी उन्होंने प्रतिक्रिया व्यक्त की और उन्होंने कहा कि कांग्रेस पे जिन लोगों का कब्जा है ये सब जो है ये भारत में नफरत फैला रहे हैं, भगवा के प्रति चिढ़ है। तो उन्होंने ये भी कहा कि मतलब ऐसा नहीं भगवा किसी पार्टी का, भगवा वंदे मातरम ये सभी का नारा है, और हम लोग अगर इससे दूर जा रहे हैं तो हम वर्कर और वोटर से, अपने कार्यकर्ताओं से भी दूर हो रहे हैं। वोटर, उन्होंने ये भी बोला है कि वाम पंथ के रास्ते पे कांग्रेस को लाया जा रहा है, वाम योजनाबद्ध तरीके से काफ़ी लोग वामपंथ के रास्ते पे ला रहे हैं। दूसरा उन्होंने कहा सोशल मीडिया अपने अकाउंट एक्स पर भी उन्होंने लिखा। वहीं उन्होंने ये भी कहा है कि कांग्रेस ने जो पायलट को, शशि थरूर जी को, प्रियंका जी को और पवन खेड़ा जी को, कुमारी शैलजा जी को, राजीव शुक्ला जी को, दीपेंद्र हुड्डा को, इनको जो CWC का मेंबर बनाया है, इसके लिए मैं पार्टी में बधाई देता हूँ और पार्टी में लोकतंत्र आज भी भारी है, ये भी इन्होंने कहा। मतलब पार्टी की इन्होंने बुराई नहीं की, इन्होंने पार्टी में कुछ जो कमियां आ रही हैं वो भी कुछ लोगों द्वारा वो पार्टी को ख़त्म करने के लिए इन्होंने उस पर चिंता व्यक्त की। ऐसा नहीं कि पार्टी कोई छोड़ रहे हैं, पार्टी पर इनकी श्रद्धा है। इन्होंने पार्टी के उसमें ये भी कहा कि पार्टी में लोकतंत्र है, परंतु पार्टी में जो कमियां आ रही उसको इन्होंने खासतौर से उल्लेख किया।
लेकिन उन्होंने जैसे कि पोस्ट में नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि पार्टी के कुछ बड़े नेताओं को मेरी वेशभूषा और तिलक से जो है तकलीफ है। तो ये बड़े नेताओं से उनका क्या तात्पर्य है, किसके लिए जो है इस शब्द का वो प्रयोग कर रहे हैं, नाम नहीं ले रहे हैं लेकिन लिख भी रहे हैं कि बड़े नेताओं को तकलीफ है।
देखिए, हम आपको बता देना, एक्चुअली में क्या है कि कांग्रेस में चार लॉबियाँ हो गई हैं। जो राहुल वाली लॉबी है वो थोड़ा सा इनसे नाराज़ है, क्योंकि प्रियंका के नाम ले रहे हैं। राहुल ने बहुत मेहनत की, बराबर मेहनत करता रहा, और प्रियंका एकदम से ये लोग और तमाम नेता ऐसे हैं, शशि थरूर, राजीव शुक्ला, तमाम बड़े-बड़े नेता, वो चाहते हैं कि प्रियंका गांधी आएँ आगे और शायद डूबती हुई नैया को बचा लें। ये है उन लोगों की सोच। मगर उधर उनको प्रियंका गांधी को सोनिया जी की ओर से उतनी हरी झंडी या पूरा हंड्रेड परसेंटेज पास आउट कभी नहीं मिलेगा। वो उनकी अपनी, उनकी माँ है, उनकी सोच है। उनको बिलीव राहुल पे ज़्यादा है, क्योंकि राहुल अगर कुछ बन भी जाता है तो राहुल उनकी मुट्ठी में रहेंगे, राहुल उनके इशारे में चलेंगे। सो प्रियंका गांधी उनके इशारे पे नहीं चलेंगी, ऐसा सोनिया जी का अंदरूनी सहमत है। तो ये है। अब ये सोनिया जी
सर, एक बड़ा सवाल ये है कि कांग्रेस के नेता ही कांग्रेस की पोल खोल रहे हैं, तो ऐसे में कांग्रेस के नेता द्वारा कांग्रेस को लेकर दिए गए इस बयान का असर पार्टी और पार्टी की छवि पर किस प्रकार पड़ेगा?
पार्टी की छवि पे बहुत बुरा पड़ेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अब है क्या कि कांग्रेस में, इसलिए कांग्रेस में कई कुरीतियाँ आ गई और कई नेता गलत एडवाइस कर दे रहे हैं जो किचन कैबिनेट के हैं। ये कांग्रेस का दुर्भाग्य रहा, किचन कैबिनेट के लोग बैठ करके, जिनका कभी भी वो फील्ड में उतरे ही नहीं, अब वो वहाँ से बैठ करके नए नए प्रोग्राम, नए नए वो कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि पार्टी डिस्टर्ब हो रही, पार्टी अपने मूल उद्देश्य से भटक रही। जबकि इसी पार्टी का नारा था कि रघुपति राघव राजा राम, तो तमाम ऐसे थे, ये हिंदुत्व वोट से कट रहे हैं, टुकड़े टुकड़े गैंग को। जैसे पार्टी के तमाम लोगों ने पसंद नहीं किया है कि एक आतंकवादी को रात को सुप्रीम कोर्ट से छुड़ाया गया और उसके लिए गए, सुबह रात आधी रात तक प्रैक्टिस हुई, उसकी फांसी सुबह चार बजे हुई थी, रोकना, ये तमाम कार्यकर्ताओं ने इसका हमेशा बार बार विरोध किया। तो ये लोग पार्टी को, जो पार्टी को का बढ़कर है उसको चूँकि जूझना पड़ता है, तो वो इसलिए विरोध कर रहे। देखिए, ये पोजीशन पूरी वही आ गई है कि एक्चुअली में 2024 के चुनाव में जो अच्छा वर्कर वो चाहता है कि ये जान गया है वर्कर कि मोदी का मुकाबला कर पाना भाजपा का बहुत असंभव है। उन लोगों ने ही कहा था कि सारे लोग मिल करके तब कहीं मुकाबले की स्थिति में आ पाएंगे, तब भी मोदी बीस बैठेंगे। ये सारे नेता मान रहे हैं, इवन अधीर रंजन चौधरी मान रहे हैं, सब लोग, खड़गे जी भी मान रहे हैं, सब लोग। अब क्या हुआ, I N D I का गठबंधन भी टूट रहा है, केजरीवाल वाला टूट गया, शरद पवार वाला टूट गया, इसका नीतीश कुमार का टूट गया, नीतीश कुमार आके इन लोगों से बात नहीं किए। अब ये नेता चाह रहे थे किसी तरह पार्टी बचाया जाए कि 2024 में पार्टी टूटने से बच जाए। वहीं पार्टी के अंदर ही कुछ घुसे हुए लोग हैं जो आप समझ लीजिए एक प्रकार से कहना नहीं चाहिए विपक्ष का फ़ायदा उठा रहे हैं। तो ये इनका ये कहना था कि पार्टी को बचा लो और अगर आप अगर ये चीज़ें सुधार कर लेंगे, हिंदुत्व वोट का वोट अपनी ओर कर लेंगे तो BJP का बेस से काफ़ी कुछ वोट आप ले आएंगे, BJP कमज़ोर हो सकती। परंतु इन लोगों की बात कोई सुन नहीं रहा। दूसरी आपको बता रहे हैं, ये कांग्रेस में फैमिली का डिस्प्यूट आज से नहीं शुरू से रहा। जब देश आज़ाद हुआ था तो संयुक्त राष्ट्र संघ की अध्यक्ष थी पंडित विजय लक्ष्मी, बहुत बड़ी नेता थी वर्ल्ड की, इंडिया की नहीं बहुत बड़ी। उन्होंने महात्मा गांधी, उन्होंने नेहरू जी को बैक किया था, बाद में नेहरू जी का विरोध भी किया। फिर क्या हुआ, इंदिरा गांधी का पार्लियामेंट में ही फिरोज गांधी ने विरोध किया, नेहरू जी के खिलाफ फिरोज गांधी ने पार्लियामेंट में बोला, पार्लियामेंट में बोला। उन्होंने मुद्रा जैसा नेहरू जी का बहुत साथी था। यही पोजीशन अब फिर आ गई है कि राहुल और प्रियंका में अंदर अंदर चल रही है, अंदर अंदर। यही एक वजह थी कि उन्होंने राहुल को ना बना करके इंदिरा जी ने मनमोहन सिंह को बना दिया। अब कांग्रेस में आपस में टूटन है, हर छत्रप हर गहलोत अपना चाह रहे हैं, वहाँ पे राजस्थान में वो पायलट को नहीं आना चाह रहे, पायलट उनको नहीं आना चाह रहे हैं। छत्तीसगढ़ में यही पोजीशन है, छत्तीसगढ़ में सिंहदेव उनको नहीं आना चाहते हैं और मुख्यमंत्री उनको नहीं आने देना चाहते हैं। यही पोजीशन कर्नाटक में कि डी के शिव कुमार उनके खिलाफ है और सिद्धरमैया उनके खिलाफ है। तो आपको बताना है कि पूरी पार्टी में I N D I गठबंधन तो खत्म हो, खत्म हो गया, अब कांग्रेस में फुटबॉल। और हकीकत यह है कि सोनिया जी, राहुल जी, प्रियंका जी ये अपनी अपनी लॉबी और अपने अपने लोगों को मुख्यमंत्री बनाना चाह रहे थे। अब क्या है कि 2024 में जो पोजीशन है उसमें आप देखिएगा पारिवारिक कलह की वजह से ही इनकी जो यात्रा है वो पहले ही रुक जाएगी और 2024 के चुनाव में ये निश्चित तौर पे इनका जो रथ है वो बहुत धीमा पड़ जाएगा। जब पहिए ही निकल जाएंगे तो रथ क्या चलेगा।
तो जैसा कि आपने अजय पत्रकार जी को सुना, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि कांग्रेस नेता द्वारा जिस तरीके से कांग्रेस को लेकर बयान दिए जा रहे हैं, इससे कांग्रेस की छवि पर काफ़ी ज़्यादा जो है असर पड़ेगा और इसका नुकसान उन्हें होने वाले चुनाव में झेलना पड़ सकता है, जहां पर वोट शेयर जो है बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है, अब इस पर आपकी भी जो राय हो उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर साझा करिए। धन्यवाद।